हेलो दोस्तों, मैं धीरेन स्वागत करता हूं आपका EXAM STUDY WITH SANGEETA में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे yukti sar sangrah बुक से जीव विज्ञान के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को। आज हम बात करेंगे मानव शरीर से बनने वाले 230 प्लस वन लाइनर प्रश्नों को। ये वीडियो आपके लिए आने वाली प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, चाहे वे रेलवे के एग्जाम हो, एसएससी के या फिर किसी स्टेट लेवल का एग्जाम। और दोस्तों, ग्रुप डी का ये एग्जाम चल रहा है जो उस एग्ज़ाम में इस बुक से कई सारे क्वेश्चन यहाँ पर मैच करते हुए नज़र आ रहे हैं। तो आप इस बुक को जल्द से जल्द पढ़िए, कंप्लीट कीजिए और आने वाले समय में जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं इस बुक से, वो मैं आपको जल्द से जल्द यहाँ पर कवर कराने की कोशिश करूँगा। ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मानव शरीर क्रियाएं। मानव शरीर क्रियाओं को देखने से पहले हम देखेंगे जीव विज्ञान के बारे में। यहाँ पर कुछ तथ्य दिए गए हैं, देखिए क्या कह रहा है। विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत जीवधारियों का अध्ययन किया जाता है जीव विज्ञान कहलाती है। जीव विज्ञान यानी कि biology शब्द सर्वप्रथम लेमार्क तथा ट्रेविरेनस ने 1801 में इस्तेमाल किया था। जीव विज्ञान के क्षेत्र में अरस्तु के महान योगदान के कारण अरस्तु को जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है। अध्ययन की सुविधा के लिए जीव विज्ञान के दो प्रमुख शाखाओं में विभक्त किया गया है। पहला है जंतु विज्ञान यानी कि जूलॉजी, दूसरा है वनस्पति विज्ञान यानी कि बॉटनी। स्टार्ट करते हैं मानव शरीर क्रियाएं। मानव शरीर क्रियाएं शरीर की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई कोशिका है। समान कोशिकाएं मिलकर ऊतक बनाती हैं, ऊतक मिलकर अंग बनाते हैं। शरीर के अंदर ऐसे अंग शरीर के अंदर ऐसे अंगों के अनेक समूह जो एक दूसरे से जुड़े या एक दूसरे पर निर्भर तथा एक साथ मिलकर सामूहिक कार्य करते हैं। समान क्रिया वाले सहयोगी अंग के इस समूह को तंत्र कहते हैं। ठीक है, शरीर की क्रियाएं निम्न तंत्रों द्वारा पूरी होती हैं। पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र, तंत्रिका तंत्र, परिसंचरण तंत्र, कंकाल तंत्र, अंतःस्रावी तंत्र, प्रजनन तंत्र तथा पेशी तंत्र। क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। किसकी उत्पत्ति यकृत का कार्य करती है? किसकी उत्पत्ति यकृत का कार्य करती है? आंसर है यूरिया। अस्थियों एवं पेशियों को आपस में कौन जोड़ता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में रिपीट होता है क्वेश्चन। अस्थियों एवं पेशियों को आपस में जोड़ता है टेंडन। ठीक है, टेंडन।
मानव मस्तिष्क में कौन सा भाग एक भाग एक निगरण और उल्टी का नियमन केंद्र है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा ये। तो इसको बोलते हैं मेडुला ओवालांगेटा, मेडुला ओवलांगेटा। क्वेश्चन है मान, मानव मस्तिष्क के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक निगरण और उल्टी का नियमन केंद्र है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, ये क्वेश्चन बीपीएससी प्री में पूछा गया और आईएएस प्री में भी पूछा गया है। युक्ति ज्ञान क्या कहता है? युक्ति ज्ञान को देख लेते हैं। युक्ति ज्ञान कहता है मानव के पश्च मस्तिष्क के अंतर्गत अंतर्गत मेडुला ओब्लांगेटा आता है। यह निगरण यानी कि सोयलिंग, उल्टी, वॉमिटिंग, हृदय स्पंदन दर एवं प्रबलता, छींकने, खांसने इत्यादि का निगमन केंद्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में थायराइड ग्रंथि के पीछे कितनी पैराथायराइड ग्रंथियां होती हैं? सही आंसर हो जाएगा चार। एसएससी में ये क्वेश्चन पूछा गया, ध्यान रखिएगा। मानव की पाचन नली लगभग कितने फीट लंबी होती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मानव की पाचन नली लगभग बत्तीस फीट लंबी होती है। मुख में मड यानी कि स्टार्च का शर्करा में पाचन किसके द्वारा होता है? तो ये होता है टाइलिन के द्वारा। ठीक है, टाइलिन के द्वारा। शरीर के लिए एंजाइम आवश्यक होते हैं क्योंकि, याद रखिएगा, ये जीव रासायनिक क्रियाओं के उत्प्रेरक हैं, इसलिए ये आवश्यक होते हैं। दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम कौन सा है? दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा रेनिन। रक्त में लाल रंग किस कारण होता है? क्वेश्चन है, रक्त में लाल रंग किस कारण होता है? तो ये होता है हीमोग्लोबिन के कारण। युक्ति ज्ञान कुछ कहता है हीमोग्लोबिन के लिए, देख लेते हैं। हीमोग्लोबिन के रासायनिक संयोजन में ग्लोबिन नामक प्रोटीन और हीम नामक लाल रंग के पदार्थ से जुड़ी रहती है। हीम की वलय में केंद्रीय भाग लोह का बना होता है। रक्त का लाल रंग हीम के कारण ही होता है। मानव शरीर के अंदर नलिकाओं में रक्त का मुक्त प्रवाह होता है। किस रसायन की उस, उस उपस्थिति में नलिकाओं में प्रभावी रक्त का थक्का नहीं बनता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो रक्त का थक्का नहीं बनता है हिपेरिन की उपस्थिति के कारण, हिपेरिन। लाल रक्त कणिकाएं किस नाम से जानी जाती हैं? तो लाल रक्त कणिका को इरिथ्रोसाइट्स कहते हैं। ठीक है, इरिथ्रोसाइट्स। डीएनए की किस विशिष्टता से उसे पीढ़ी दर पीढ़ी अनुवांशिकी सूचना संग्रह करने और प्रेषण करने के लिए अद्वितीय रूप से उपयुक्त बनाया है? सही आंसर है दो रज्जकों की पूरकता। हीमोफीलिया के कारण किस प्रकार का विकार उत्पन्न होता है? हीमोफीलिया के कारण किस प्रकार का विकार उत्पन्न होता है? तो रक्त का स्कंदन ना होना सही आंसर रहेगा। अकशेरुकी जंतुओं में रक्त संचरण पाया जाता है। अकशेरुकी जंतुओं में रक्त संचरण पाया जाता है, तो यह पाया जाता है खुला परिसंचरण तंत्र। मनुष्य का परिसंचरण होता है, मनुष्य का परिसंचरण तंत्र होता है, तो ये होता है बंद एवं दोहरा, बंद एवं दोहरा।
हृदय से रक्त लाती है, क्वेश्चन है हृदय से रक्त लाती है, तो इसको बोलते हैं कोरोनरी सिरा, कोरोनरी सिरा। हृदय को रक्त पहुंचाने का कार्य करती है, हृदय को रक्त पहुंचाने का कार्य करती है कोरोनरी धमनी। हृदय की धड़कन क्या है? क्वेश्चन है हृदय की धड़कन क्या है, तो देखिए संकुचन यानी कि सिस्टोन एवं शिथिलन यानी कि डायस्टोल। हृदय की धड़कन स्वचालित क्रिया को मस्तिष्क में निरंतर नियंत्रित करता है, तो ये करता है मेडुला ओवालागे, ओवालागेटा। अगला क्वेश्चन है हृदय धड़कन के नियंत्रण में जिन हार्मोन की भूमिका होती है वह हैं। हृदय धड़कन के नियंत्रण में जिन हार्मोनों की भूमिका होती है वह हैं, तो इनके नाम हैं थायरोक्सिन और एड्रीनेलिन, थायरोक्सिन एवं एड्रीनेलिन। आरबीसी की संख्या ज्ञात की जाती है, तो ये की जाती है हीमोसाइटोमीटर से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आरबीसी की संख्या कैसे ज्ञात करते हैं? हीमोसाइटोमीटर यंत्र से। प्रतिजन, क्वेश्चन है प्रतिजन, प्रतिजन ऐसा पदार्थ है जो, याद रखिएगा, प्रतिरक्षा तंत्र को प्र, प्रवर्तित करता है। ये मानव में शुक्राणु डिंब को कहाँ निषेचित करता है? आंसर है डिंब वाहिनी नली, नली में, ठीक है। मानव में शुक्राणु डिंब को कहाँ निषेचित करता है? आंसर है डिंब वाहिनी नली में। मानव भ्रूण का हृदय कब स्पंद करने लगता है? आंसर है अपने परिवर्धन के चतुर्थ सप्ताह में। मानव भ्रूण का हृदय कब स्पंद करने लगता है? आंसर है अपने परिवर्धन के चतुर्थ सप्ताह में। मानव शरीर में प्रतिरक्षी के निर्माण का को कौन सा पदार्थ बढ़ावा देता है? आंसर है एंटीजन, जिसको हिंदी में कहते हैं प्रतिजन। उस धातु का नाम बताइए जो जीवाणुरोधी होती है। उस धातु का नाम बताइए जो जीवाणुरोधी होती है। आंसर है तांबा यानी कि कॉपर। मस्तिष्क के किस भाग में भूख लगने व भोजन से तृप्ति की अनुभूमि कराने के केंद्र स्थित होते हैं? तो ये होते हैं हाइपोथैलेमस में। कहाँ पर? हाइपोथैलेमस में। मानव मस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मानव मस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र होता है सेरेब्रम, सेरेब्रम। तंत्रिका तंत्र की लघुत्तम संरचना, संरचनात्मक तथा शरीर क्रियात्मक इकाई कौन सी है? तो ये होती है न्यूरॉन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा ये। मानव शरीर की कौ की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? राइट आंसर है तंत्रिका कोशिका, सबसे बड़ी होती है ये। श्वसन की क्रिया कहाँ संपन्न होती है? श्वसन की क्रिया कहाँ संपन्न होती है? आंसर है माइटोकॉन्ड्रिया में। कहाँ पर? माइटोकॉन्ड्रिया में। भोजन व ऊर्जा में परिवर्तन कोशिका के किस भाग में होता है? भोजन का ऊर्जा में परिवर्तन कोशिका के किस भाग में होता है? आंसर है माइटोकॉन्ड्रिया में।
अनॉक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद क्या है? अनॉक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद क्या है? आंसर है लैक्टिक अम्ल। मनुष्य के शरीर में मुख्य नाइट्रोजनीय अपशिष्ट कौन सा होता है? मनुष्य के शरीर में मुख्य नाइट्रोजनीय अपशिष्ट कौन सा होता है? तो ये होता है यूरिया। क्या होता है? यूरिया। मनुष्य में रुधिर कहाँ छनता है? क्वेश्चन है मनुष्य में रुधिर कहाँ छनता है? तो देखिए मनुष्य में रुधिर छनता है बोमेन संपुट में, बोमेन संपुट में। कृत्रिम गुर्दा किस सिद्धांत पर कार्य करता है? कृत्रिम गुर्दा किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये करता है डायलिसिस के सिद्धांत पर। मानव शरीर में यूरिया की अधिकतम मात्रा किस में पाई जाती है? तो मानव शरीर में यूरिया की अधिकतम मात्रा मूत्र में पाई जाती है, ठीक है, यूरिन में। मानव वृक्क अश्मरी में पाया जाने वाला प्रमुख रासायनिक यौगिक कौन सा है? यानी कि पथरी की बात कर रहा है ये, तो सही आंसर है कैल्शियम ऑक्सलेट होता है इसमें, ठीक है। क्या पाया जाता है? Calcium oxalate. मानव गुर्दे में बनने वाली पथरी में अधिकतम पाया जाने वाला पदार्थ कौन सा है? देखिए इसी क्वेश्चन को बनाया यहाँ पर एग्जाम में, तो ये होता है कैल्शियम ऑक्सलेट, ठीक है। देखिए कितनी बार ये रिपीट हुआ है क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हेनले, हेनले का लूप का कार्य किससे संबंधित है? तो ये उत्सर्जन तंत्र से संबंधित है, ठीक है। हेनले का लूप का कार्य किससे संबंधित है? उत्सर्जन तंत्र से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गर्भाशय में विकसित हो रहे भ्रूण को किस संरचना द्वारा पोषण मिलता है? तो ये मिलता है प्लेसेंटा के द्वारा, ठीक है, प्लेसेंटा के द्वारा भोजन मिलता है भ्रूण को। गर्भाशय में विकसित हो रहे भ्रूण को किस संरचना द्वारा पोषण मिलता है? प्लेसेंटा द्वारा। अगला क्वेश्चन है, गर्भाशय में मानव भ्रूण किस द्रव में तैरता है? तो इसको बोलते हैं आमीनियाटिक द्रव, ठीक है, आमियाटिक द्रव। दो युग्मकों के संयोजन को क्या कहते हैं? तो ये बोला जाता है निषेचन कहते हैं इसको, ठीक है, परिभाषा एक तरह की है निषेचन। मानव शरीर की कौन सी ग्रंथि एक साथ अंतःस्रावी और बाह्य स्रावी दोनों की तरह कार्य करती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये हो जाएगा आपका अग्नाशय। अग्नाशय अंतःस्रावी व बाह्य स्रावी ग्रंथि की तरह कार्य करती है। जिन रुधिर वाहिनियों में कपाट नहीं होते वह हैं, जिन रुधिर वाहिनियों में कपाट नहीं होते वह हैं, तो ये कहलाती हैं धमनियाँ। शरीर की सबसे बड़ी धमनी कौन सी है? शरीर की सबसे बड़ी धमनी कौन सी है? आंसर हो जाएगा महाधमनी, ठीक है, महाधमनी शरीर की सबसे बड़ी धमनी है। सिर तथा कंधों में, सिर तथा कंधों से अनॉक्सीकृत रक्त हृदय को लाती है। आंसर है सुपीरियर वेना केवा सिरा। क्वेश्चन था सिर तथा कंधों से अनॉक्सीकृत रक्त को हृदय को लाती है। आंसर है सुपीरियर वेना केवा सिरा। रक्तदाब मापने का उपकरण क्या है? रक्तदाब मापा जाता है स्फेग्नोमैनोमीटर से, स्फेग्नोमैनोमीटर से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए हर एक बुक में नहीं मिलेगा आपको। रक्तदाब की खोज किसने की थी? तो ये की थी हेल्स ने। किसने? हेल्स ने। फेफड़ों से शुद्ध रक्त हृदय के बाएं अलिंद में लाती है, तो ये लाती है पल्मोनरी सिरा, पल्मोनरी सिरा। सबसे बड़ी लसिका ऊतका का नाम क्या है? सबसे बड़ी लसिका ऊतका का नाम क्या है? तो इसको बोलते हैं प्लीहा, यानी कि स्प्लीन।
लैंगरहैंस की दीपिकाएं जो इंसुलिन का स्राव स्राव करती हैं कहाँ उपस्थित होती है? तो ये अग्नाशय में होती हैं दोस्तों। कहाँ पर? अग्नाशय में। इंसुलिन की खोज किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंसुलिन की खोज किसने की थी? इंसुलिन की खोज की थी बैटिंग तथा वेस्ट ने। मनुष्य के शरीर में पेशियों की कुल संख्या कितनी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मनी सॉरी मनुष्य के शरीर में पेशियों की कुल संख्या कितनी है? आंसर है छह सौ उनतालीस। ठीक है, छह सौ उनतालीस। हृदय जिस झिल्ली से घिरा होता है वह है, हृदय जिस झिल्ली से घिरा होता है वह है, इंपॉर्टेंट झिल्ली है ये, इसको बोलते हैं पेरिकार्डियल, पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ध्यान रखना ये। डब्ल्यूबीसी का निर्माण होता है, क्वेश्चन है डब्ल्यूबीसी का निर्माण होता है, आंसर है लिम्फ नोड में, लिम्फ नोड में। किस अम्ल के मांसपेशियों में जमा होने के कारण मनुष्य को थकान महसूस होती है? किस अम्ल के मांसपेशियों में जमा होने के कारण मनुष्य को थकान महसूस होती है? आंसर है लैक्टिक अम्ल। मानव शरीर के अंगों में से कॉर्निया किसका भाग है? तो ये कॉर्निया किसका भाग होता है? आंख का। ठीक है, कॉर्निया आंख में होता है। नेत्रदान में आंख का कौन सा भाग प्रयुक्त किया जाता है? यानी कि नेत्रदान में आंख का कौन सा भाग निकाला जाता है, दान किया जाता है? तो ये होता है कॉर्निया। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। नेत्र के किनारे पीले मोम जैसे तेलीय पदार्थ का स्रावण किस ग्रंथि द्वारा होता है? तो ये ग्रंथि है माई माइबोमियन ग्रंथि। ठीक है, माइबोमियन ग्रंथि। चक्षु बैंक में आंख का कौन सा भाग निकाल कर रखा जाता है? राइट आंसर है कॉर्निया। ठीक है, इसी को नेत्रदान में दिया जाता है, आंख में इसी को यूज किया जाता है। चक्षु बैंक में आंख का कौन सा भाग निकाल कर रखा जाता है? कॉर्निया। आंसू यानी कि आंसू का स्रावण करती है कौन सी ग्रंथि आंसू निकालती है? तो ये है लैक्रिमल ग्रंथि। क्या कहते हैं इसको? लैक्रिमल ग्रंथि। दृष्टि बेसम्य रोग उत्पन्न होता है तो ये होता है कॉर्निया की असमानता के कारण। नेत्र का वह कौन सा भाग है जो कैमरे के डायफ्राम की भांति कार्य करता है, यानी कि कैमरे के लेंस की भांति? तो ये है आपका आइरिस। क्या कहते हैं इसको? आइरिस। मोतियाबिंद में आंख का भाग प्रभावित होता है तो ये होता है नेत्र लेंस। नेत्र गोलक होते हैं तो नेत्र गोलक होते हैं बाय कॉन्वेक्स यानी कि उभय उत्तल। रतौंधी का प्रमुख कारण क्या है? तो देखिए रतौंधी आंखों में होता है रतौंधी रोग, तो इसका प्रमुख कारण है रेटिनॉल की कमी। ठीक है, विटामिन का नाम है रेटिनॉल की कमी। दूरदर्शिता दोष में वस्तु का फोकस बिंदु होता है तो ये बनता है रेटिना के पीछे बनता है इसमें। दूरदर्शिता दोष में नेत्र गोलक में क्या परिवर्तन होता है? देखिए नेत्र गोलक का व्यास कम हो जाता है।
आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? सही आंसर है रेटिना पर। कहाँ पर? रेटिना पर। नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा का नियंत्रण किस अंग द्वारा किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेत्र में प्रवास प्रवेश करने वाली प्रकाश की मात्रा का नियंत्रण किस अंग द्वारा किया जाता है? आंसर है आइरिस के द्वारा। आइरिस का कार्य क्या है? तो देखिए पुतली के आकार को नियंत्रित करता है। आइरिस का कार्य क्या है? पुतली के आकार को नियंत्रित करता है। युक्ति ज्ञान क्या कहता है? देखिए कॉर्निया के पीछे एक रंगीन एवं अपारदर्शी झिल्ली का पर्दा होता है। यह आंख की पुतली के आकार को नियंत्रित रखता है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर का कौन सा अंग पुनर्द्भवन को प्रदर्शित करता है? सही आंसर है यकृत। ठीक है, लीवर, यकृत। मानव शरीर के कौन से अंग को का प्रत्यारोपण नहीं किया जा सकता? सही आंसर है मस्तिष्क। ठीक है, मनुष्य के आंख में कौन सा एंजाइम होता है जिससे जीवाणु मर जाते हैं? तो ये होता है लाइसोजाइम। ठीक है, लाइसोजाइम। किस प्राणी के शरीर के समस्त भार का अधिक अधिकांश भाग क्या होता है? सही आंसर है जल। मानव शरीर में अनिवार्य अमीनो अम्ल की संख्या कितनी है? मानव शरीर में अनिवार्य अमीनो अम्ल की संख्या कितनी है? राइट आंसर है ट्वेंटी, यानी कि बीस। कशेरुकी जंतु के शरीर का सर्वाधिक कठोर भाग क्या होता है? आंसर है इनेमेल। ठीक है, इनेमेल। युक्ति ज्ञान क्या कहता है भाई? दांत के ऊपर चमकीले परत का इनेमेल कहते हैं। यह कशेरुकी जंतुओं के शरीर का सर्वाधिक कठोर पदार्थ होता है। कान का वह भाग जो ध्वनि तरंगों को एकत्रित करता है तो उसको बोलते हैं कर्णपाली। कान का वह भाग जो ध्वनि तरंगों को एकत्रित करता है क्या कहते हैं उसे? कर्णपाली। सबसे छोटी अस्थि स्टेपिज कर्ण यानी कि कान के जिस भाग में पाई जाती है वह है, तो ये है आपका मध्य कर्ण में पाई जाती है ये। शरीर संतुलन से संबंधित संवेदांग कहाँ स्थित होते हैं? शरीर संतुलन से संबंधित संवेदांग कहाँ स्थित होते हैं? तो ये होते हैं अंतःकर्ण में। अंतरा सॉरी हाँ अंतःकर्ण सही है। अगला क्वेश्चन है, अंतःकर्ण के कोक्लियर भाग में स्थित कोर्टी अंग को कहते हैं, तो इसको बोलते हैं श्रवण अंग। श्रवण अंग। शरीर संतुलन का नियंत्रण, शरीर संतुलन का नियंत्रण मस्तिष्क में करता है, तो ये करता है सेरिबेलम। ठीक है, सेरिबेलम। ईईजी का प्रयोग किसकी गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जा सकता है, किया जाता है? सही आंसर है मस्तिष्क। स्तनपायी में श्वेत ग्रंथियां मूलतः किससे बनी संबंधित होती हैं? तो ये होती हैं ताप नियमन से। किससे? ताप नियमन से। मानव रक्त की श्यानता का कारण है, क्वेश्चन है मानव रक्त की श्यानता का कारण है, आंसर है रक्त में प्रोटीन। सफेद रक्त कण का मुख्य कार्य क्या है? सफेद रक्त कण का मुख्य कार्य है रोग प्रतिरोधक क्षमता धारण करना, रोग प्रतिरोधक क्षमता धारण करना।
जारा जारविक सेवन, जाराविक सेवन क्या है? तो ये कृत्रिम हृदय है और ये क्वेश्चन रेलवे के एग्जाम में पूछा भी जाता है। Dub sorry lub dub lub dub आवाज किस अंग से संबंधित है? तो देखिए ये हृदय से आती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। लब डब लब डब। मानव हृदय में कितने कोष्टक होते हैं? तो मानव हृदय में चार कोष्टक होते हैं। नाड़ी दर कहाँ से मापी जाती है? नाड़ी दर धमनी से मापी जाती है। कहाँ से? धमनी से। शरीर की विशालतम धमनी कौन सी है? तो शरीर की विशालतम धमनी है एरोटा, ठीक है, एरोटा। एक वयस्क में रक्त का औसत आयतन कितना होता है? सही आंसर है पाँच से छः लीटर। स्वस्थ मनुष्य के शरीर में रक्त की कुल मात्रा कितनी होती है? सही आंसर है शरीर के वजन का सात परसेंट, शरीर के वजन का सात परसेंट। मानव शरीर में रुधिर बैंक का कार्य कौन करता है? मानव शरीर में रुधिर बैंक का कार्य तिल्ली अथवा प्लीहा, जिसको स्प्लीन भी कहते हैं, ये करता है, ठीक है। मनुष्य के शरीर में पाई जाने वाली कौन सी ग्रंथि वाहिनी विहीन यानी कि डक्टलेस होती है? तो ये होती है अंतःस्रावी ग्रंथियां, अंतःस्रावी ग्रंथि। वाहिनी विहीन ग्रंथियों के स्रावण को क्या कहते हैं? तो इसको बोला जाता है हार्मोन बोला जाता है। क्या कहते हैं? हार्मोन। पुरुषों की नसबंदी को क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पुरुषों की नसबंदी को कहते हैं बेसेक्टोमी, बेसेक्टोमी। मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? सही आंसर है ट्वेंटी, यानी कि बीस। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो ये होता है छोटी आंत में संपन्न होता है। कहाँ? छोटी आंत में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मनुष्य में पाचन क्रिया कहाँ से प्रारंभ होती है? तो ये मुख से प्रारंभ हो जाती है, ठीक है। क्वेश्चन बनता है यहाँ पर, एग्जाम में पूछा भी गया है। भोजन का पाचन निम्न में से किस से प्रारंभ होता है? सही आंसर है मुंह से। सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किसने किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किसने किया था? आंसर है हार्वे ने। पेसमेकर का संबंध किससे है? पेसमेकर का संबंध किससे है? तो यह है हृदय से। पेसमेकर का कार्य क्या है? तो दिल की धड़कन प्रारंभ करना पेसमेकर का कार्य है। गति प्रेरक किससे संबंधित है? तो गति प्रेरक ये भी हृदय से संबंधित है, ठीक है। गति प्रेरक किससे संबंधित है? हृदय से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। किन की भित्तियों पर रक्त द्वारा डाले गए दबाव को रक्त दाब यानी कि ब्लड प्रेशर कहते हैं? आंसर है धमनी के द्वारा डाले गए दबाव के को रक्तदाब कहते हैं। सोते समय रक्तदाब में क्या परिवर्तन होता है? तो याद रखिएगा सोते समय रक्तदाब घटता है, ठीक है, घटता है। मानव शरीर का पीएच मानव सॉरी रुधिर का पीएच मान क्या है? तो रुधिर का पीएच मान होता है सेवन पॉइंट फोर। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, एग्जाम में आता है ये। मानव रक्त प्लाज्मा में प्रायः पानी की प्रतिशत मात्रा में कितनी भिन्नता होती है? सही आंसर है अस्सी से बयासी परसेंट, ठीक है, अस्सी से बयासी परसेंट। रक्त में पाई जाने वाली धातु है, तो रक्त में पाई जाने वाली धातु है लोहा।
रक्त का शुद्धिकरण का होता है? क्वेश्चन है रक्त का शुद्धिकरण का होता है? राइट आंसर है किडनी में, ठीक है, किडनी में होता है रक्त का शुद्धिकरण। पचे हुए पोषक पदार्थ का अवशोषण मुख्यतः होता है, तो ये होता है छोटी आंत में, ठीक है। क्वेश्चन आप बना है ये एग्जाम में एमपी पीसीएस में, पचे हुए पोषक पदार्थ का अवशोषण मुख्यतः होता है, आंसर हो जाएगा छोटी आंत में। लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? क्वेश्चन है लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? सही आंसर है टायलिन, ठीक है, टायलिन। पेट में भोजन को पचाने के लिए किसकी खास आवश्यकता होती है? सही आंसर है एंजाइम। क्वेश्चन था पेट में भोजन को पचाने के लिए किसकी खास आवश्यकता होती है? आंसर है एंजाइम। इंपॉर्टेंट था क्वेश्चन, एग्जाम में पूछा जाता है ये। लार किसके पाचन में सहायक होती है? तो लार स्टार्च के पाचन में सहायक होती है। लार किसके पाचन में सहायक होती है? स्टार्च के पाचन में। मानव के आमाशय में अम्ल एक्स उत्पन्न होता है जो भोजन के पाचन में सहायता करता है। एक्स क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मानव के आमाशय में अम्ल एक्स उत्पन्न होता है जो भोजन के पाचन में सहायता करता है। एक्स क्या है? तो एक्स है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। क्या है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। क्रेब्स चक्र किसका संश्लेषण होता है? क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? आंसर है पायरुविक अम्ल का। किसका? पायरुविक अम्ल का। मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? मानव शरीर में खून की, खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को डायलिसिस कहा जाता है, ठीक है। किडनी का डायलिसिस होता है ना, डायलिसिस कहा जाता है। पेप्सिन बदल देता है, तो पेप्सिन बदलता है प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में। पेप्सिन प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में बदलता है। पाचन क्रिया में प्रोटीन किस पदार्थ में बदलते हैं? तो पाचन क्रिया में प्रोटीन किस पदार्थ में बदल, बदले जाते हैं? आंसर है अमीनो अम्ल में। किसमें? अमीनो अम्ल में। वह कौन सा अंग है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा करता है? सही आंसर है यकृत। पित्त किसके द्वारा पैदा किया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पित्त किसके द्वारा पैदा किया जाता है? आंसर है यकृत, यानी कि लीवर के द्वारा। किसके द्वारा? लीवर के द्वारा। यहाँ कुछ क्वेश्चन बनते हैं जो एग्जाम में पूछे गए हैं, ऑब्जेक्टिव फॉर्म में देख लेते हैं। पित्त का पित्त स्रावित होता है, तो पित्त लीवर से स्रावित होता है। कहाँ से? लीवर से। पित्त जमा होता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पित्त कहाँ जमा होता है? पित्त को बोलते हैं बिल, ठीक है, तो ये पित्ताशय में जमा होता है। स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप सिस्टोलिक व डायस्टोलिक होता है, तो ये होता है 120 mm व 80 mm। अगला क्वेश्चन है, मानव का सामान्य दाब कितना होता है? ये क्वेश्चन बार बार एसएससी रेलवे के एग्जाम में रिपीट होता है। मानव सम, मानव का सामान्य रक्तदाब कितना होता है? आंसर है अस्सी बटे एक सौ बीस मिमी पारा। चलिए भाई, युक्ति ज्ञान आ गया। युक्ति ज्ञान क्या कहता है? युक्ति ज्ञान कहता है मानव का सामान्य रक्तदाब अस्सी बटे एक सौ बीस मिमी यानी कि एम एम पारा होता है, जिसमें 80 एम एम पारा डायल डायस्टोलिक तथा 120 एम एम पारा सिस्टोलिक होता है। स्फेग्नोमैनोमीटर यंत्र द्वारा इसे मापा जाता है।
क्वेश्चन है, दौड़ लगाते समय मनुष्य का रक्तचाप, आंसर है बढ़ जाता है, ठीक है, दौड़ते समय बढ़ता है और सोते समय कम होता है, यानी कि घटता है। सामान्य जीवन काल में मनुष्य का हृदय लगभग कितनी बार धड़कता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सामान्य जीवन काल में मनुष्य का हृदय लगभग कितनी बार धड़कता है? आंसर है दो अरब बार। मानव शरीर में हृदय का कार्य क्या है? मानव शरीर में हृदय का कार्य है पंपिंग स्टेशन की तरह कार्य करता है, ठीक है, पंपिंग स्टेशन की तरह कार्य करता है हृदय मानव शरीर में। रक्त में लाल रंग किसके कारण होता है? रक्त में लाल रंग किसके कारण होता है? आंसर है हीमोग्लोबिन के कारण, ठीक है, हीमोग्लोबिन के कारण। हीमोग्लोबिन में होता है तो हीमोग्लोबिन में लोहा होता है, क्या? लोहा। शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है, शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है, आंसर है ऑक्सीजन का परिवहन। ऑक्सीजन का परिवहन शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है। हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है? हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है? आंसर है आरबीसी का। हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? तो हीमोग्लोबिन का कार्य है ऑक्सीजन ले जाना, ठीक है, हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? ऑक्सीजन ले जाना। किसकी सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है? किसकी सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है? आंसर है लोहित कोशिकाओं के द्वारा। जब कोई बाहरी पदार्थ मानव रुधिर प्रणालियों में प्रविष्ट होता है तो प्रतिक्रिया कौन प्रारंभ करता है? आंसर है डब्ल्यूबीसी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आरबीसी यानी कि लाल रक्त कणिकाएं कहाँ उत्पन्न होती हैं? लाल रक्त कणिकाएं कहाँ उत्पन्न होती हैं? आंसर है अस्थि मज्जा में, ठीक है, अस्थि मज्जा में उत्पन्न होती है आरबीसी में, और आरबीसी उत्पन्न होती है अस्थि मज्जा में। अगला क्वेश्चन है, लाल रक्त कणिकाएं मुख्यतः बनती हैं, लाल रक्त कणिकाएं मुख्यतः बनती हैं तो ये बनती हैं अस्थि मज्जा में, ठीक है। उत्तराखंड में एक क्वेश्चन पूछा गया है, किसको आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सॉरी, तो ये कहा जाता है प्लीहा को, यानी कि स्प्लीन को। किसको आरबीसी का कब्रिस्तान कहते हैं? प्लीहा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है? सही आंसर है प्लीहा, यानी कि स्प्लीन। देखिए एग्जाम में आया है ये क्वेश्चन, ठीक है। युक्ति ज्ञान को देख लेते हैं, युक्ति ज्ञान क्या कहता है? युक्ति ज्ञान कहता है प्लीहा की कोशिकाएं रुधिर के टूटे फूटे और शिथिल रुद्राणुओं का भक्षण करके रुधिर की सफाई करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि ऐसी है जिसका संबंध शरीर की उत्तेजना से है? सही आंसर है अधिवृक्क ग्रंथि, ठीक है। चलिए युक्ति ज्ञान कुछ कह रहा है इसके बारे में, युक्ति ज्ञान को देख लेते हैं। अधिवृक्क ग्रंथि यानी कि एड्रीनल से एड्रीनेलिन तथा नार एड्रीनलिन नामक हार्मोन निकलता है जो शरीर में उत्तेजना उत्तेजित करता है शरीर को, ठीक है, शरीर को उत्तेजित करता है, इसे लड़ो उड़ो हार्मोन भी कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य की लाल रक्त कोशिकाओं की जीवन काल कितना होता है? यानी कि आरबीसी का, तो ये होता है 120 दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर एग्जाम में पूछा गया है यूपीपीसीएस में, लाल रक्त कोशिकाओं की औसत आयु कितनी होती है? सही आंसर है 120 दिन, ठीक है, एवरेज है ये 120।
अगला क्वेश्चन है, पचे हुए भोजन में मौजूद विषैले पदार्थ का कौन सा अंग चूषण करता है? राइट आंसर है यकृत। मानव शरीर में लाल रक्त कण का निर्माण होता है। मानव शरीर में लाल रक्त कण का निर्माण होता है तो ये होता है अस्थि मज्जा में। कहाँ पर? अस्थि मज्जा में। लाल रुधिर कणिकाओं का उत्पादन किसके द्वारा होता है? लाल रुधिर कणिकाओं यानी कि आरबीसी का उत्पादन होता है अस्थि मज्जा के, ठीक है, अस्थि मज्जा में। उच्च उन्नतांश पर मानव शरीर में आरबीसी की संख्या क्या होगी? तो ये बढ़ती है ऐसी कंडीशन में, ठीक है, बढ़ती है। सफ़ेद रक्त कणिकाएं का मुख्य कार्य क्या है? डब्ल्यूबीसी का कार्य क्या है? तो इसका कार्य है रोग प्रतिरोधक क्षमता धारण करना, ठीक है। डब्ल्यूबीसी क्या करती है? रोग प्रतिरोधक क्षमता धारण करती है। मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिकाएं निकलती हैं? मनुष्य में मेरुदंड से इकतीस जोड़ी तंत्रिकाएं निकलती हैं, ठीक है। प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ है? प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ है? तो यह कशेरुकी रज्जु में होता है। स्तनधारी किसमें यूरिया बनता है? स्तनधारी किसमें यूरिया बना बनाते हैं? तो ये यकृत में यूरिया बनाते हैं। मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? तो यह है पिट्यूटरी, इसको मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। मूत्र का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? तो ये होता है यूरोक्रोम के कारण। मूत्र का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? यूरोक्रोम के कारण होता है। गुर्दे का कार्यात्मक यूनिट क्या है? गुर्दे का कार्यात्मक यूनिट है नेफ्रॉन। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है ये। किसकी कुसंक्रिया के कारण मानव शरीर में मिक्सीडीमा होता है? तो ये होता है अवटु ग्रंथि के कारण। मानव शरीर के भीतर खून किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मानव शरीर के भीतर खून किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता? आंसर है हिपेरिन। रुधिर के प्लाज्मा में किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होते हैं? रुधिर के प्लाज्मा में किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होते हैं? आंसर है लिम्फोसाइट में, ठीक है, लिम्फोसाइट के द्वारा। एंटीजन यानी कि प्रतिजन एक ऐसा पदार्थ है जो, याद रखिएगा, ये प्रतिरक्षी के निर्माण को बढ़ावा देती है। आयोडीन युक्त हार्मोन है, आयोडीन युक्त हार्मोन होता है थायो थायरोक्सिन, ठीक है, थायरोक्सिन। क्वेश्चन बनते हैं कुछ इंपॉर्टेंट। आयोडीन युक्त हार्मोन है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए थायरोक्सिन। एग्जाम में पूछा गया है ये क्वेश्चन, ठीक है। युक्ति ज्ञान क्या कहता है भाई, युक्ति ज्ञान को देख लेते हैं। थायरोक्सिन हार्मोन में पैंसठ प्रतिशत भाग आयोडीन होता है, यह मुख्यतः अमीनो अम्ल है। थायरोक्सिन की कमी से सामान्य घेंगा रोग, मिक्सीडीमा मिक्स मिक्सीडीमा, हाशिमोटो रोग तथा जड़ मानवता आदि रोग होते हैं। अगला क्वेश्चन है, मानव के श्वेत रक्त कणों का व्यास होता है लगभग, तो ये होता है point zero zero seven M M. अपोहन का उपयोग किस क्रिया को पूरा करने के लिए होता है? आंसर है ब्रक।
स्वेदन किसके लिए महत्वपूर्ण है? स्वेदन किसके लिए महत्वपूर्ण है? आंसर है शरीर के तापमान को विनियंत्रित करने के लिए। युक्ति ज्ञान देख लेते हैं। संक्रमण आदि के कारण वृक्कों की क्षमता कम हो जाने के कारण शरीर में हानिकारक पदार्थ जम जाते हैं, जिनसे मृत्यु भी हो सकती है। इस इस सबसे बचाव हेतु अपोहन यानी कि डायलिसिस द्वारा हानिकारक पदार्थों को बाहर निकाला जाता है। सामान्यतः निषेचन होता है, तो सामान्यतः निषेचन निषेचन होता है अंडवाहिनी नली में। कहाँ पर? अंडवाहिनी नली में। एमनियोसेंटोसिस एक तरीका है जो बताता है, तो ये भ्रूण के लिंग का, लिंग को बताता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है ये नाम, याद रखिए क्वेश्चन। एमिनियो, एमिनियोसेंटोसिस एक तरीका है जो बताता है भ्रूण के लिंग का। मानव शरीर में रक्तचाप नियंत्रित होता है, तो ये होता है अधिवृक्क ग्रंथि से। किससे? अधिवृक्क ग्रंथि से। जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होता है? जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होता है? आंसर है एड्रीनल ग्रंथि से। मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं? तो यह है पीयूष ग्रंथि, ठीक है। मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं? आंसर है पीयूष ग्रंथि। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी हेतु किसका प्रयोग किया जाता है? सही आंसर है अल्ट्रासाउंड का प्रयोग करते हैं। भ्रूण के विकास के लिए किस अंग के द्वारा खाद की पूर्ति की जाती है? आंसर है बीजंडासन के द्वारा। स्त्रियों की नसबंदी को क्या कहते हैं? इंपॉर्टेंट है। स्त्रियों की नसबंदी कहते हैं ट्यूबेक्टोमी, ट्यूबेक्टोमी कहा जाता है। गाय और भैंस के थनों में दूध उतारने के लिए किस हार्मोन की सुई लगाई जाती है? आंसर है ऑक्सीटोसिन की सुई, ठीक है, ऑक्सीटोसिन की सुई। थायराइड ग्रंथि से थायरोक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अंतःस्रावी हार्मोन कौन सा है? तो इसका नाम है टी एस एच, ठीक है, टी एस एच। मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? तो मायोग्लोबिन में होता है तांबा धातु, ठीक है, तांबा धातु। एक वयस्क पुरुष के लिए सामान्यतः हीमोग्लोबिन मात्रा प्रति 100 एम एल रक्त में है, तो ये होती है 14.5 ग्राम। मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है, तो मानव शरीर का सामान्य ताप होता है 36.9 डिग्री सी। किस शारीरिक प्रक्रम से प्रोथ्रोम्बिन का संबंध है? तो यह है रक्त जमाव से, ठीक है, रक्त जमाव से। शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है अपटू ग्रंथि, ठीक है। कौन सा हार्मोन हार्मोन लड़ो उड़ो हार्मोन कहलाता है? तो यह है एड्रीनेलिन हार्मोन। एड्रीनेलिन हार्मोन को लड़ो उड़ो हार्मोन कहते हैं। क्वेश्चन है अगला, कौन सा हार्मोन लड़ो और उड़ो हार्मोन कहलाता है? आंसर है एड्रीनेलिन, या इसको एड्रीनल भी कहते हैं। इंसुलिन एक प्रकार का है, तो इंसुलिन एक प्रकार का हार्मोन होता है, ठीक है। इंसुलिन एक प्रकार का, एक प्रकार का क्या है? हार्मोन है।
कौन सा पदार्थ मानव शरीर में सबसे अधिक कठोर होता है? तो ये होता है दंतवलक, ठीक है, दंतवलक। किस कोशिका में इंसुलिन से, किस कोशिका से इंसुलिन स्रावित होता है? किस कोशिका से इंसुलिन स्रावित होता है? आंसर है बीटा का, बीटा कोशिका से, ठीक है, बीटा कोशिका से। इंसुलिन उत्पादित होता है, क्वेश्चन है इंसुलिन उत्पादित होता है, आंसर है पेनक्रियाज यानी कि अग्नाशय से, ठीक है। क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन सी ग्रंथि इंसुलिन स्राव करती है? सही आंसर है अग्नाशय, ठीक है, अग्नाशय यानी कि इसी को बोलते हैं पेनक्रियाज इंग्लिश में। ऑक्सीजन की उपस्थिति में सुक्रोज का CO2 तथा जल में ऊर्जा निर्मुक्त होने के साथ पूर्ण रूपांतरण होने को कहते हैं, तो इसको बोलते हैं वायु श्वसन। हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में CO2 की मात्रा लगभग कितनी होती है? तो ये होती है चार परसेंट। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कितनी होती है? चार परसेंट। क्वेश्चन है हृदय वंचित है, तो ये है ऐच्छिक पेशियों से। मनुष्य में त्वचा किस स्थान पर सबसे अधिक मोटी होती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, तो ये होती है पैर के तलुए पर, ठीक है, तलवा भी लिखा होता है कभी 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 एग्जाम में, सेट पेपर में तलुआ भी सही है। मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? तो मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग है फेफड़ा। मानव त्वचा को रंग देने वाला वर्णक कौन सा है? तो यह है मेलानिन, ठीक है, मेलानिन से ही रंग पता चलता है त्वचा का। कंडरा यानी कि टेंडन, ठीक है, टेंडन तो देखिए हमने सुना है, ये पेशी को हड्डी से जोड़ता है, ठीक है, पेशी को हड्डी से टेंडन, लेकिन इसको हिंदी में बोलते हैं कं, कंडारा, कंडरा, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है मा, मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि ऐसी है जिसका संबंध शरीर की उत्तेजना से है? तो यह है अधिवृक्क ग्रंथि। आदमी के कंठ के किस भाग को अवटु उद्धृत यानी कि एडम एप्पल कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो यह है थायराइड उपस्था उपास्थि को, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मानव का मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? सही आंसर है दोस्तों 1350 ग्राम का। क्वेश्चन भी बना यहाँ पर एग्जाम में पूछा गया ये, मानव मस्तिष्क कितने ग्राम का होता है? राइट आंसर है 1350 ग्राम का। युक्ति ज्ञान क्या कहता है देख लेते हैं। मानव मस्तिष्क का भार लगभग 1300 से 1400 ग्राम के बीच होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मुख्यतः इसकी उपस्थिति के कारण मानव शरीर उच्च वायुमंडलीय दाब के अंतर्गत भी बिना कुचला रहता है। सही आंसर है कोशिकाओं में तरल। आंख की रेटिना की परंपरागत कैमरे के निम्नलिखित में से किस भाग से तुलना की जाती है? सही आंसर है फिल्म से। एंजाइम मूलतः क्या है? तो एंजाइम मूलतः प्रोटीन होते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, लाइन ध्यान रखिएगा, एग्जाम में आती है। एंजाइम देखिए क्वेश्चन पूछा भी गया है, कितनी बार पूछा गया आप देख सकते हैं, छः सात बार तो यहाँ लिखा ही है, ठीक है, बुक में और लिखते हैं आप, यहाँ भी लिख सकते थे, बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन। तो क्वेश्चन है एंजाइम मूलतः क्या है? तो ये प्रोटीन होते हैं, ठीक है। एक स्वस्थ व्यक्ति का हृदय एक मिनट में औसतन कितनी बार धड़कता है? तो ये धड़कता है 72 यानी कि बहत्तर बार।
क्वेश्चन भी पूछा गया ये, एक स्वस्थ व्यक्ति का हृदय एक मिनट में औसतन कितनी बार धड़कता है? बहत्तर बार। अगला क्वेश्चन है, हृदय कब आराम करता है? तो याद रखिएगा दोस्तों, हृदय दो धड़कनों के बीच आराम करता है, धक धक, इसके बीच में आराम करता है, ठीक है। अभी हमने इसके बारे में पढ़ा भी था। तो ये दो धड़कनों के बीच आराम करता है हृदय। मानव कलाई में नाड़ी स्पंदन करती है, आंसर है हृदय के बराबर। मानव कलाई में नाड़ी स्पंदन करती है हृदय के बराबर। मानव कलाई में नाड़ी स्पंदन करती है, सही आंसर है हृदय के बराबर। पित्ताशय में उपस्थित पत्थर निम्नलिखित में से किसका पाचन प्रभावित करता है? सही आंसर है बसा का। किसका? बसा का। माँ और शिशु के बीच गले लगना या चूमना निम्न हार्मोनों में किसके मोचन को प्रेरित करता है? तो ये करता है ऑक्सीटोसिन, ठीक है। पित्त का मुख्य कार्य क्या है? तो पित्त का मुख्य कार्य है पाचन के लिए वसा का इमल्सीकरण करना। सबसे बड़ा श्वेत रुद्राणु कौन सा है? तो सबसे बड़ा श्वेत रुद्राणु है मोनोसाइट, ठीक है, एक केंद्र काणु कहते हैं इसको हिंदी में। युक्ति ज्ञान क्या कह रहा है? मोनासाइट का व्यास 20 म्यू एम तक हो सकता है, यह सबसे बड़ा श्वेत रुद्राणु होता है। अगला क्वेश्चन है, घेंगा रोग किसकी कमी के कारण होता है? तो घेंगा रोग होता है आयोडीन की कमी के कारण। क्वेश्चन पूछा भी गया एस एस सी में, घेंगा निम्नलिखित में किसकी कमी से होता है? तो ये होता है आयोडीन की कमी से। मधुमेह का कारण क्या है? तो मधुमेह का कारण है इंसुलिन की कमी होना, ठीक है, इंसुलिन की कमी से मधुमेह का रोग हो जाता है। किसका अपघटन मानव में एल्जाइमर रोग होता है? किसके अपघटन के कारण मानव में मानव में एल्जाइमर रोग होता है? तो ये होता है मस्तिष्क कोशिकाओं के अपघटन से। युक्ति ज्ञान क्या कह रहा है? मस्तिष्क कोशिकाओं के अपघटन से एल्जाइमर रोग होता है, जिसमें मनुष्य की याददाश्त कमजोर हो जाती है। मानव शरीर में वृक्क किडनी निम्नलिखित में से किस प्रणाली का भाग है? तो ये है बस्ती यानी कि मूत्र संबंधी प्रणाली का। श्वसन में कार्बोहाइड्रेट निम्नलिखित में से विखंडित हो जाता है, तो ये होता है कार्बन डाइऑक्साइड और जल में विखंडित। युक्ति ज्ञान देख लेते हैं क्या कह रहा है। श्वसन में कार्बोहाइड्रेट के विखंडन से कार्बन डाइऑक्साइड और जल बनता है, जो ऊर्जा मुक्त करता है। इस रिएक्शन को आप देख सकते हैं, हो सकता है आपको एग्जाम में कहीं ये डायरेक्ट ऐसी लिखी मिल जाए, ऐसी चीज़ ऐसे, ठीक है, ऐसी की ऐसी। किसी एक सामान्य व्यक्ति के रक्त का पीएच स्तर क्या होगा? तो ये होगा ऑप्शन सी 7.35 से 7.45। रक्त जमने में किस तत्व की मुख्य भूमिका होती है? तो रक्त जमने में मुख्य भूमिका होती है सी ए की, कैल्शियम। मनुष्य में सामान्य निर्णय फास्टिंग रुधिर शर्करा स्तर प्रति 100 एम एल रुधिर होती है, तो ये होती है 80 से 100 एम जी।
अधिक ऊंचाई पर मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाएं में क्या होगा? तो संख्याएं इसकी बढ़ जाएगी यहाँ पर, ठीक है। मानव शरीर में कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर क्या होता है? तो कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर होता है, देखिए याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 140 से 180 mg। यदि किसी व्यक्ति की रुधिर वाहिकाओं की त्रिज्या कम हो जाए तो उसका रक्तदाब क्या होगा? तो उसका रक्तदाब बढ़ने लगेगा ऐसी कंडीशन में, ठीक है, बढ़ जाएगा। मानव शरीर के किस अंग में लसिकाएं कोशिकाएं लसिका कोशिका बनती है? तो ये बनती है दीर्घ अस्थि में। स्तनपायियों में श्वेत ग्रंथियां मूलतः संबंधित हैं, तो ये ताप निगमन नियमन से संबंधित हैं। मानव शरीर सॉरी मानव हृदय में कक्ष की संख्या क्या है? तो मानव हृदय के कक्ष में संख्या होती है यानी कि चार। मधुसूदनी यानी कि इंसुलिन अंतःस्राव एक है, तो यह है ग्ला ग्लाइकोलिपिड है ये, ठीक है, ग्लाइकोलिपिड है। गर्भाशय के लिए वैकल्पिक शब्द क्या है? तो यह है यूट्रस, ठीक है। गर्भाशय के लिए यानी कि बॉम्ब के लिए वैकल्पिक वैकल्पिक शब्द क्या है? यूट्रस। हीमोग्लोबिन की अधिकतम बंधुता होती है, तो ये होती है ऑक्सीजन के लिए। कौन सी ग्रंथि सेक्स हार्मोन का स्राव करती है? तो यह है एड्रिनल ग्रंथि, इंपॉर्टेंट है। कौन सी ग्रंथि सेक्स हार्मोन का स्राव करती है? तो यह है एड्रिनल ग्रंथि। मानव शरीर में हार्मोन मानव शरीर में हार्मोनों में से कौन सा रक्त कैल्शियम और फास्फेट को विनियमित करता है? तो यह है परावटु हार्मोन, ठीक है। मानव शरीर के किस भाग में शुक्राणु डिंब को निषेचित करता है? सही आंसर है डिंब वाहिनी नली में। जब वृक्क कार्य करना बंद कर दे तो कौन सा पदार्थ जमा होता है? तो यह रक्त में नत्र जनित अपशिष्ट पदार्थ इकट्ठे होना शुरू हो जाते हैं। जब एक व्यक्ति सॉरी जब एक व्यक्ति वृद्ध हो जाता है तो सामान्यतः उसका रक्तदाब तो ये घट जाता है, ठीक है। मानव शरीर मानव शरीर में पुच्छ कौन सी संरचना में संलग्न होता है? तो ये होता है बृहदांत्र में। किस प्रक्रिया द्वारा ऑक्सीजन श्वसन के दौरान रुधिर में प्रवेश करती है और फिर छोड़ी जाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस प्रक्रिया द्वारा ऑक्सीजन श्वसन के लिए श्वसन के दौरान रुधिर में प्रवेश करती है और फिर छोड़ी जाती है? तो यह है परासरण। कौन सा अंग वसा का भंजन कर कोलेस्ट्रॉल उत्पन्न करता है? तो यह है यकृत, लीवर। सेरेब्रम किससे संबंधित है? सेरेब्रम किससे संबंधित है? तो ये मस्तिष्क से संबंधित है सेरेब्रम। मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग क्या है? तो इसको बोलते हैं प्रमस्तिष्क। क्या बोलते हैं? प्रमस्तिष्क कहते हैं। मानव शरीर की किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर है मस्तिष्क कोशिका में। देखा होगा आपने, जब किसी को चोट लग जाए, एक्सीडेंट हो जाए और यदि उसके सर पे चोट है तो यहाँ पर उसके बचने की कंडीशन, बचने के चांसेस कम रहते हैं। कह रहा है ना, कम पुनर्योजन शक्ति होती है कोशिकाओं में।
किसी मृत प्राय व्यक्ति का गुर्दा लेने के लिए उसे किस स्थिति में होना चाहिए? तो सही आंसर है केवल तंत्रिकीय प्रकार्यों का आवासन स्थिति में होना चाहिए उसे।